वापस लो, भ्रष्टाचारी कानून वापस लो, व्यापारी एकता जिंदाबाद, व्यापारी एकता जिंदाबाद।
कि बाजार समिति को लेकर के पिछले 2 माह से चेंबर आंदोलनरत है। दिसंबर माह में जब ये विधेयक पास किया गया था विधानसभा में, उस समय से ही चेंबर ने विधायकों से, मंत्रियों से, मुख्यमंत्री से और संबद्ध विभागीय पदाधिकारियों से मिलने का अपना कार्यक्रम जारी रखा। हमने अपना विरोध जारी रखा और सिर्फ ranchi ही नहीं, राज्य के सभी जिलों में हमारे जितने भी व्यावसायिक संगठन हैं उन सभी ने अपनी अपनी बातें जो है वहाँ के विधायकों के सामने में और वहाँ के अधिकारियों के सामने रखी थी और हमने पुरजोर विरोध किया था। आप जानते हैं 2015 में इसको निरस्त कर दिया गया था, लेकिन इसे जो है बैकडोर से इसके पुनः लागू किया गया है। जबकि हमारे पड़ोसी राज्यों में, बिहार में, उड़ीसा में, बंगाल में, इन जगहों में ये जो है बिल्कुल लागू नहीं है। और निश्चित रूप से ये जो कानून लाया गया है, ये जो है कि सरकार इससे न तो कोई व्यापारी को फायदा होने वाला है, न किसानों को फायदा होने वाला है और न उपभोक्ताओं का, सभी का नुकसान होने वाला है। सरकार कहती है कि हम इससे जो है कृषि उपज जो है किसानों को लाभ मिलेगा, लेकिन हम आपसे पूछना चाहेंगे कि झारखंड में किसी भी 24 मंडियों में से किसी भी मंडी में क्या किसान की उपज को बिकवाने का या उसको नीलामी करने का कोई भी सिस्टम आज तक 50 सालों में सरकार लागू कर पाई है? ये सरकार का जो ढकोसला है। और ऐसे भी हम जो है कृषि प्रधान राज्य नहीं है, हम जो है यहाँ पर खनिज संपदा से भरे हुए राज्य हैं। हमसे बहुत ज़्यादा 4 गुना से ज़्यादा जो है कृषि संपदा बिहार में होती है और 10 गुना से ज़्यादा यूपी में होती है। उन जगहों जैसे राज्यों में भी जो है इसको समाप्त कर दिया गया है। तो निश्चित रूप से ये इसमें इसकी कोई आवश्यकता यहाँ पर नहीं है। इससे किसानों को बल्कि नुकसान ही होगा, उनकी जो उपज है वो महंगी हो जाएगी और महंगी होगी तो अगल बगल के राज्यों को फायदा मिलेगा। आपको जानकारी दे दूं मैं कि 2015 में जब इसको समाप्त किया गया था तो उसके बाद में लगभग 125 राइस मिल झारखंड में खुली है। तो हमारे यहाँ जो राज्य है ये मुख्य रूप से जो है धान पैदा करता है, बाकी सारी चीज़ें जो है बाहर से आयात की जाती है। तो अगर उस समय में से लेकर 125 जो राइस मिल खुली है, पुनः ये राइस मिलें हैं जो बंद होने के कगार पे आ जाएगी, क्योंकि हम अगल बगल के राज्यों से कम्पीट नहीं कर पाएंगे। और जो बाकी उपज जो दूसरे राज्यों से आती है वो वहाँ पर वो टैक्स दे के आती है, पुनः यहाँ पर उनको अगर 2% टैक्स देना पड़ेगा तो उससे महंगाई बढ़ेगी। और हम कांग्रेस के मंत्री बादल पत्रलेख से भी निवेदन करेंगे कि कांग्रेस और राहुल जी कहते हैं बार बार कि हम लोग जो है महंगाई घटाना चाहते हैं, किसानों का लाभ करना चाहते हैं, तो कृपया वो इस तरीके का जो है दोहरा चरित्र नहीं रखें और जो है इस विधेयक को अभी भी समय है वो इसको वापस ले, अन्यथा हमारे आपने देखा होगा 8 तारीख को भी जो हमारी बैठक हुई संगम गार्डन में, उसमें पूरे राज्य के 1000 से ज़्यादा व्यापारी शामिल हुए थे और पूरे के पूरे सभी जिलों में, खाली एक एक जिलों में नहीं, प्रखंड स्तर में, गांव स्तर के लोग जो है आंदोलनरत हैं, क्योंकि इससे जो है छोटे छोटे व्यापारी को भी नुकसान हो सकता है। मात्र 5 क्विंटल से ज़्यादा जो है अगर खाद्यान्न रखना होगा तो उसके लिए अनुज्ञप्ति लेनी पड़ेगी और इससे जो है अधिकारियों को मौका मिलेगा किसी भी दुकान को जाकर के चेक करने का, उसको जाकर के भयादोहन करने का। तो ऐसे जो है कानून को जो है तुरंत समाप्त करना चाहिए और चैम्बर जो है आंदोलनरत है और जब तक ये कानून समाप्त नहीं होगा, ये अब जो है कल से हमारा जो अनिश्चितकालीन बंदी पूरे झारखंड में चालू होने वाली है, तो उसके लिए जो है सरकार जिम्मेवार होगी। इसके चलते अगर समझिए शॉर्टेज होगी या कोई भी तरह की दिक्कतें होगी उपभोक्ताओं को, तो उसके लिए हम क्षमा मांगते हुए हम कहेंगे कि सरकार अभी भी समय है, सरकार चेते और सरकार इस कानून को वापस ले ले। धन्यवाद। हाँ, ये बिल्कुल अनिश्चितकालीन, इसमें खरीद बिक्री और मिल वगैरह सब प्रोडक्शन वगैरह सब कुछ बंद रहेगा, इसका
हाँ, ये निश्चित
आवक जावक सब,
आवक जावक। और बल्कि हम लोगों का साथ जो है फल वाले लोगों ने और सब्जी वालों ने भी साथ दिया है, आलू प्याज वालों ने भी साथ दिया है,
आए हुए फल
आए हुए
लोग आए हुए भी हैं अभी और सारे लोग सब साथ में हैं।
वाला
बिल्कुल पूरा का पूरा झारखंड एकजुट है और एकदम बिल्कुल बंदी, बहुत जबरदस्त बंदी होने वाली है।
पूरा बाजार
सब कुछ, बिक्री भी बंद, हाँ, थोक और खुदरा, थोक खुदरा मिल सभी लोग बिक्री और आवक जावक सब बंद।
सब कुछ बंद रहा। खुदरा वॉलेंटियर है,
खुदरा नहीं, खुदरा नहीं,
थोक खुदरा को हम लोगों ने वॉलंटियर किया है कि उसको लेकर, क्योंकि खुदरा वालों के साथ में आजकल क्या है कि खाद्यान्न के अलावा बहुत सारी सामग्री वो बेचते हैं, तो उनको हम लोग उनको सारा उसको रोक नहीं सकते हैं, तो लेकिन उनसे ये निवेदन किया गया कि वो खाद्यान्न की बिक्री ना करें, बाकी सब हमारे वो दुकान खोल के और जो
अगर बंद करना चाहें तो बंद कर सकते हैं।
उनको भी लाइसेंस करना होगा।
सामग्री है वो बेच सकते हैं।
ये अनिश्चितकालीन हड़ताल सिर्फ खाद्यान्न की है।
हाँ, खाद्यान्न की है,
हाँ, खाद्य खाद्य
हाँ, खाद्यान्न और कृषि बाजार से संबंधित जो भी, उसमें किराना भी आएगा, खाद्य तेल भी आएगा, उसमें आलू प्याज भी आएगा, उसके अंदर में जो
क्योंकि जो टैक्स,
फल भी है।
फल भी है,
तो सब खाद्य सामग्री
हाँ, वही सब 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 खाद्य।
वनोपज है, और जिसमें कृषि बाजार लगता है वो सारा सारा।
इस बिल से जो लोग इफेक्ट हो रहे हैं।
हाँ, बस बस वो
हाँ, इस बिल से
कौन कौन संगठन अभी साथ में एक बार नाम
एक बार मैं चाहूंगा कि अध्यक्ष जी या
उन्होंने बताया।
मंत्री जी आप अपनी बात करते हुए बता दीजिए।
देखिए अभी जो हमारा लास्ट जो मीटिंग हुआ था मुराबादी में, आप लोग सब वहाँ थे, काफी लोग आप थे। तो हमारे राज्य में जितने भी संगठन हैं, एक तो हमारा जो हमारा अम्ब्रेला बॉडी हो गया, जो चैम्बर हमारे अंदर में उतने सारे लोग हैं। उस दिन आपने देखा था कि वॉलंटियर रूप से 1000 से ऊपर सारे के सारे राज्य के 24 जिले के जितने भी व्यापारी संगठन है जो फूड से रिलेटेड गए हैं, सारे के सारे लोग वहाँ आए थे। तो पूरे राज्य में ऐसा कोई संगठन, चाहे हर एक जिला की अगर जिला समिति की जो अपनी वहाँ के चेम्बर की बात करें या फिर उनसे रिलेटेड खाद्यान्न से रिलेटेड जितनी भी संस्था है, वो सब इसमें साथ है और हम लोग जबरदस्त तरीके से इसका विरोध कर रहे हैं। इवन कल सारे के सारे लोगों ने अपने अपने क्षेत्र के विधायकों से मिले, अपने बाकी लोगों से मिला और उन्होंने लोगों ने उनको बताया कि हाँ ऐसा ऐसा गलत हो रहा है, बाकी हो रहा है। उसके पहले जो हमारे कृषि मंत्री हैं, जैसे उनका पुतला दहन किया गया परसों, उसके पहले हम लोगों ने मतलब हर एक दिन जो आपको जो लास्ट दिन जो हम लोगों ने मिला था, हर एक दिन का हमारा जो प्रॉपर कार्यक्रम था कि कैसे हम लोग अपना विरोध प्रदर्शन करें। और हम लोगों ने पूरी तरह कोशिश की हर एक जगह पे कि ये काला कानून जिससे कि सबको नुकसान होने वाला है, इस काला कानून के बाद में जैसा ही ये लागू होगा हमारे उपभोक्ताओं के लिए चीजें तुरंत महंगी हो जाएंगी। पूरे देश में सबसे महंगा फिर जो दाल दलहन और बाकी चीजों की बात करें वो हमारी होगी, क्योंकि उनका एक टैक्स वहां से जिस स्टेट से वो आएगा वहां भी देना पड़ेगा और यहाँ भी देना पड़ेगा। हमारे किसानों को प्रॉब्लम होगी। हमारे जो चावल मिल है जो आज के दिन में कॉम्पिटिटिव है उनका बहुत ज्यादा, जैसे कि अभी बिहार ने बंद किया, बिहार में है ही नहीं है टैक्स, हमारे यहाँ भी नहीं था तो चावल मिलों का और बाकी मिलों का उत्थान हो रहा था, फूड प्रोसेसिंग यूनिट नए नए लगने की बात हो रही थी, राज्य सरकार उस पर मेहनत कर रही थी, केंद्र सरकार उस पर मेहनत कर रही थी कि यहाँ पे नई नई फूड प्रोसेसिंग यूनिट, फूड से रिलेटेड जितने चीजों का है उनको बढ़ाया जा सके। अब क्वेश्चन ये है कि हम लोगों ने पूरी तरह हर एक तरह से कोशिश किया कि ये काला कानून गलत है, सबके लिए गलत है, व्यापारियों के लिए गलत है, उपभोक्ता के लिए गलत है, किसान के लिए गलत है, ये बेरोजगारी को बहुत बढ़ाएगा। और हमारे अगर झारखंड की ट्रेजरी की बात करें तो इससे जितने का फायदा नहीं होगा, इससे हजारों गुना ज्यादा नुकसान होगा। और कुछ नुकसान तो तुरंत होगा और कुछ नुकसान कैस्केड इफेक्ट से होगा। कैस्केड इफेक्ट से मतलब कि आज के दिन में जो नुकसान हो रहा है उसके कारण जो भविष्य में जो चावल मिल यहाँ से इमाइग्रेट करेंगे। अब जैसे अगर ये कानून सही होता तो बहुत दिनों तक उत्तर प्रदेश में ये कानून लगा हुआ था, आखिरकार क्या कारण था कि योगी सरकार ने इस कानून को वापस लिया? चलने के बाद में उनको वापस लेना पड़ा, जहां की उत्तर प्रदेश में हमारे यहाँ से किसान युक्त जो जमीन है वो 10 गुना से ज्यादा के आसपास में है। पूरे जब बिहार और झारखंड साथ में थे तो हमारा टोटल मिला के जो खाद्यान्न योग्य जो जमीन थी वो लगभग 1 लाख करोड़ 27 लाख हेक्टेयर थी। उसमें से 1 करोड़ 1 लाख हेक्टेयर बिहार चली गई, मतलब हमारे से 4 गुना ज्यादा खेती लायक जो जमीन है वो वहां चली गई। हमारे पास सिर्फ बचा लगभग 25 लाख हेक्टेयर। अब उसमें हालत ये है, हमारे यहाँ पे तो पहले तो खेती बहुत ज्यादा ही नहीं है, जो है वो बहुत अच्छा से ग्रो कर रहा था जब हमारे पास टैक्सेस नहीं थी, जैसा अभी सर ने बताया। और टोटल मिला के सैकड़ों नई चावल मिल बनी, इतना ज्यादा डेवलपमेंट हुआ। आप टैक्स डाल के क्या करना चाहते हो? किसको फायदा होगा? न किसान को फायदा होगा, न उपभोक्ता को फायदा होगा, न ट्रेडर्स को फायदा होगा, न हमारे राज्य के जो आज के दिन में हम लोग उतना ज्यादा बेरोजगारी से जूझ रहे हैं, लोग और बेरोजगार होंगे, लाखों लोगों की बेरोजगारी और बढ़ेगी। फूड प्रोसेसिंग यूनिट जिसमें आज के दिन में सेंटर से सब्सिडी मिल रही है, स्टेट गवर्नमेंट से सब्सिडी मिल रही है, लेकिन जैसा ही आप नॉन कॉम्पिटिटिव हो जाएगी बिहार के कंपेयर में, यूपी के कंपेयर में, बाकी हम लोग नहीं सक पाएंगे क्योंकि हमारे यहाँ टैक्सेस ज्यादा होंगे। किसको फायदा होने वाला है इस काले कानून से। डेफिनेटली ये जो काला कानून है, और हम लोगों ने पूरी कोशिश की, पिछले 2 महीने से कॉन्टिन्यूअस कोशिश कर रहे हैं कि ये जो सरकार की ट्रेजरी के लिए गंदा बिल है, हमारे लिए गंदा बिल है, हमारे उपभोक्ताओं के लिए गंदा बिल है, हमारे किसान के लिए गंदा बिल है, सबके लिए इस बिल से नुकसान होने वाला है। उसके बाद भी इस बिल को हम लोग क्या चाहते हैं? हम तो यही चाहते हैं कि टेबल पे बैठे, बात करें और इसको हटाएं। अगर आपको लगता है कि बहुत सारी इस बिल में पॉजिटिविटी है, तो हमें बहुत सारी जो निगेटिविटी है बैठ के बात करना चाहते हैं, यही तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं 2-2.5 महीने से। आज के दिन में अगर सबको परेशानी होगी, किसको परेशानी नहीं होगी इस बंद से? क्या हम चाहते थे कि हम बंद करें? बिल्कुल नहीं चाहते थे, कभी भी नहीं चाहते हैं कि हम लोग बंद करें। लेकिन हमारे पास आज के दिन में ऑप्शन क्या है? क्या करें हम? क्या हम अपने उपभोक्ताओं को सफर करने दें? क्या हम अपने किसानों को सफर करने दें? क्या हम अपने व्यापारियों को सफर करने दें? क्या हम सफर करें? कोई सुनने वाला नहीं है। हम लोगों ने हर एक तरह से कोशिश की, हम लोगों ने बादल पत्रलेख जी से भी मिले हैं, हम लोग अपने पूर्व राज्यपाल रमेश बैस जी से ही मिले हैं, हम लोगों ने हर एक लेवल पे जाके कोशिश की, हर एक तरह से शांतिप्रिय कोशिश की कि ये बिल सबके लिए गंदा है, ये बिल किसी के लिए अच्छा नहीं है। अगर हम लोग पहले भी बात करिए, डबल टैक्सेशन सिस्टम हो गया एक तरह से। आज के दिन में जीएसटी लग ही रहा है, ऊपर से आप 2% एक्स्ट्रा टैक्स जो दे रहे हो, ये टैक्स क्या देने वाला है? तो किसी भी लिहाज से अगर हम बात करें तो एक भी जगह पे ये बिल से हमें पॉजिटिविटी हमारे राज्य को नहीं मिलने वाला है, सिर्फ और सिर्फ हर एक वर्ग को बहुत नुकसान होने वाला है। सरकार को हमारी बात सुननी चाहिए और जल्द से जल्द इस बिल को खत्म करना चाहिए।